Hello friends, I am Apruti, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपसे एक ऐसा फ्लावरिंग plant शेयर करेंगे जिसको बहुत से लोग सीजनल फ्लावरिंग plant समझते हैं, लेकिन ये सीजनल फ्लावरिंग plant नहीं है। अगर आप इसकी थोड़ी सी देखभाल करें तो ये एक Perineal Plant की तरह रह सकता है और हमारे गार्डन में भी ये पिछले कई सालों से है। लगभग दो तीन साल पहले मैंने इनको सीड से ग्रो किया था और तभी से ये मेरे पास लगातार बने हुए हैं। और आपको लास्ट ईयर भी हमने ये plant दिखाया था, वीडियो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। तो तब से लेकर अब तक ये उसी पॉट में लगा है और कोई एक्स्ट्रा केयर नहीं की है, बस दूसरे प्लांट्स की केयर हम जैसे करते हैं और बताते हैं आपको वैसे ही इसका ध्यान रखा और अब इसमें दोबारा से फ्लावरिंग हो चुकी है। तो इसके जब Flowers आते हैं ये अप्रैल के टाइम आते हैं जो शुरुआत होती है और बहुत सारी कलियां पौधे पे बनी हुई हैं भी। ये सिक्स इंचेस के छोटे से पॉट में लगा है और इस पे आठ फूल खिले हुए हैं और इसमें ढेर सारी कलियां बन रही हैं। जबकि सिक्स इंचेस के पॉट में कोई दूसरा plant होता तो एक बार छः या सात या आठ फूल देने के बाद उसमें नई नई कलियां नहीं आती, लेकिन इसमें आप देखिए बहुत सारी कलियां हैं। और ये वही लास्ट ईयर वाला सिक्स इंचेस वाला पॉट है जिसमें ये प्लांट्स लगे हुए हैं और ये ख़त्म भी नहीं हुए, यानी कि इसकी ग्रीनरी लगातार हर मौसम में बनी रही। किसी मौसम में ऐसा हो सकता है जैसे सर्दियां आ जाती हैं, कुछ पत्तियां ड्राई हो जाती हैं, तो वो नॉर्मल है। और आप हाथ से ही अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितना छोटा सा ये पॉट है। तो आप कोरियोप्सिस को अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें, मुझे बहुत पसंद है, पापा को भी ये plant बहुत अच्छा लगता है। बिल्कुल कम देखभाल में ये इतने सारे Flowers दे रहा है और ऐसा भी नहीं है एक दो दिन फूल बने रहें, काफ़ी दिन इसके फूल पौधे पे बने रहते हैं। और कुछ कुछ कॉस्मोस जैसा लगता है ये और, और कुछ कुछ सूरजमुखी जैसा भी लगता है क्योंकि फूल काफ़ी बड़े हैं। जो मिनिएचर वाला सूरजमुखी यानी मिनिएचर सनफ्लावर होता है, ये कुछ कुछ उसके जैसा भी लगता है। फूल काफ़ी बड़े हैं जबकि छोटे से पॉट में ये लगा हुआ है। सनलाइट का ध्यान रखना इसके लिए ज़रूरी है, कम से कम तीन चार घंटे की धूप ज़रूर मिलनी चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा फुल डे सनलाइट में भी रखा रहता है तो कोई परेशानी नहीं आती। अगर पॉट छोटा होता है और पूरे दिन की धूप में रखा है तो एक बार को आपको पानी का थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। पानी का तो आपको हर plant के लिए ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा पानी या बहुत कम पानी पौधों के लिए अच्छा नहीं है, खास तौर से फ्लावरिंग प्लांट्स के लिए। तो हल्की नमी मिट्टी में रहे इस बात का ध्यान रखिए। वैसे छोटे पॉट में है, इसमें जितना पानी हम एक बार शाम में दे देते हैं फिर हमें नेक्स्ट डे ही इसमें शाम को पानी देना होता है। तो इस तरह से ये इस मामले में भी काफ़ी अच्छा है। खाद की बात करें तो ये एक ईजी टू ग्रो plant है, खाद की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है। अब जैसे इसमें ये ढेर सारे Flowers बन गए, अब इन्हीं फूलों से सीड्स बनेंगे और वो सीड्स भी ऐसे बनते हैं कि आप उनको इजीली कलेक्ट कर सकते हैं। वीडियो हमने शेयर की हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वीडियो मिल जाएगी। इनके सीड्स किसी भी मौसम में ग्रो हो जाते हैं। आपको सितंबर अक्टूबर में ग्रो करना है ये तब भी हो जाएंगे, रेनी सीजन में ग्रो करना है तब भी हो जाएंगे और फरवरी में इनको ग्रो करना है तब भी इनके सीड्स ग्रो हो जाते हैं। तो एक तरह से ये एक एवरग्रीन plant है और फ्लावरिंग बहुत अच्छी करता है, ईजी टू केयर plant है, तो इसको ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए। मुझे ये कुछ ऐसे मिला था कि जो मैंने सर्दियों के फूलों के बीज जो मंगवाए थे, ऑनलाइन लिया था वो पूरा पैक, उसी में ही कोरियोप्सिस के सीड्स आए थे। इस plant का नाम कोरियोप्सिस है, स्टार्टिंग में बताना भूल गए। तो कोरियोप्सिस के सीड्स आपको सीड पैक में मिल जाते हैं, लेकिन अलग से भी अगर आप लेना चाहें तो ऑनलाइन भी मिल जाएंगे और अपनी लोकल नर्सरी में भी आप अगर सीड्स मिलते हैं तो वहाँ पर भी आप ट्राई कर सकते हैं। जहाँ दूसरे फ्लावरिंग प्लांट्स में आपको डिजीज़ की थोड़ी परेशानी होती है, plant में काफ़ी डिजीज़ होती हैं, इसमें कोई डिजीज़ नहीं होती है। ईजी टू केयर हमने बताया ही है, बिल्कुल कॉस्मॉस जैसा ही है। कॉस्मॉस ग्रो कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है, वो तो और भी ज़्यादा आसान है। और कॉस्मॉस नहीं ग्रो कर पा रहे हैं, आपके पास इन कोरियोप्सिस के सीड्स हैं तो वो भी आसानी से ग्रो होंगे और कुछ इस तरह की फ्लावरिंग मिलेगी। जब इस पर फ्लावरिंग का टाइम हो तब कोई भी plant का जो फ्लावरिंग का टाइम होता है और तेज़ गर्मियाँ हैं तो उसको दोपहर की धूप से बचाइए, नहीं तो उसका जो फ्लावर का टाइम है वो कम हो जाएगा खिलने का, वो जल जाता है, बर्न हो जाती हैं उनकी पेटल्स। तो कोशिश कीजिए कि दोपहर की धूप से जो फूलों वाले पौधे हैं उनको बचा कर रखें, जिनसे उनके जो फूल हैं वो लंबे समय तक पौधे पे बने रहें। यही काम हमने बेला मोगरा में आपको बताया, यही काम हमने गुलाब में आपको बताया और यही इसमें भी बता रहे हैं। गुलाब के फूल वैसे हमारे गर्मियों में भी तीन चार दिन पौधे पे लगातार बने रहे, जैसे कि पिछले दिनों में हमने आपको दिखाया, क्योंकि दोपहर की तेज़ धूप से बचा लिया, नहीं तो एक ही दिन में पूरा फूल जल जा रहा था, तेज़ गर्मी की वजह से वो पेटल्स जल जाती हैं। तो ये था एक ब्यूटीफुल फ्लावरिंग plant जो कि अप्रैल में बहुत अच्छे Flowers हमें दे रहा है। Thank you.